च्छेत्र अध्यन विदी जैसे कि प्रियोग करते हैं, जब हम ऐसे जगासे पॉपॉलिशन का डाटा लेते हैं, जो फिल्ड में आती है, यानि कि एक बहुत बड़ी पॉपॉलिशन का डाटा एक साथ लेना और वो भी फिल्ड से हो, जिसमें हम प्रियोग शाला का प्रियों के लिए किसी पील्ड में जाकर के, ऐसा डाटा एक अत्रत करते हैं, जिसमें विद्यूं को नहीं पता होता है, के उनकूप अध्यन किया रहा है, तो उससे क्या होता है, उससे फायती ही है कि वास्तिविक लिशना है, वो मिलते हैं, तो नेक्स्ट है कर्लिंगर, तो कर्लिंगर का मंना था तो कर्लिंगर का मानना था जो भी वेवस्थत रूप में गभद्यन किया जाते है जिसमें समेटे डाटा लिया जाताै और data जो होता है वो बास्ततिवख रूूप में होता है, क्योंकि जितने भी हमारे प्रायोज होते हैं वो उस प्रयोख से अन्भिग होते हैं। की, यह यहां पर रेपिनेशन से नेक्स्ट है प्रकार ययानि इी छेत्रा दिन बे जी कितने प्रकार के क्या दो हैं। तो अन्वेशन आपनाग है और दूसरा परिकर्पनाग है, अन्वेशन का मतलब हुझ करना, यानि कि कुछ नई चीजे जानकर के, मतलब अजय जमान के चलोगर हम बात अबरण में रह रहे हैं, तो हम बात अबरण कुछ नया देख रहे हैं, कंटिन्यू हमें बात अबरणे यानि कि अन्वेशन आत्मक सत्थाथ, जिसमें हम लोग कुछ नया देख, जो हमें दिखाई दे रहा हैं उसको ही जानने कुशच करते हैं, और नेक शूता परिकल्पनाग है, तो परिकल्पनाग मतलब हैं कि हम अपने हिसाब से प्रियुक करना चाहते हैं, हम चाहते हैं तो भी हम नया जयने कोशच कर रहे हैं, वैसा पहले कभी नहीं दिया रहा है, तो दोनों में माइनर सा रिफरेंस है, अनफेशना अत्मक का मतलब जो चीज घटे तो हो रही है, उन्हीं को जान करके उनके हर एक पहलू को डिसाइन करना, अब परिकल्पात अग्भू होती है, जिसमें कोई चीज है ही नहीं, और हम को ऐसा लग रहा है कि वास्तम में ऐसा हो सकता है, तो इन दोनों में इतना ही रिफरेंस है, ठीक है, अब है सौपान की बात करते हैं, चरण की, तो जब हम छेत्र में अजन करते हैं, तो सबसे पहले आना क्या बनानी पड़ती है यह उ सबसे करना है, और किस जगह से डाटा लेना है, कितना डाटा लेना है, तो यह सब को डिफाइन करता है यूजन, तो यूजन अगर बनाएंगे, तो ही हम लोग छेत्र में अध्यन दम से कर पाएंगे, क्योंकि जिन लोगों पर अध्यन हो रहा है, उनको तो हम जानते ही नह अनवेशी मतलब होता है नया को जानने की खोज करने के लिए गिया गया प्रियों इसमें जो हम लोग खोज करते हैं कुछ नया जानने के लिए उसे अनवेशी कारे करम क्याते है एक next है शूद अभीकलब का नेर्मार शूद अभीकलब का मतलब होता है जो रिषयर्च दिजाव इसको बनाना नया की किस मेतसथ से डाछॉड करना है कितना डाठ कॉलेक्शन करना है किस एरिया ते डाठ कॉलेशन करना है ओ डाठ करने के बाग रिजल्ट से रिकारelnा है यह चार पान चीज़े आप पहले जर्ट करने से हैं, इसे शोध कर नुक्त है है स्वत करना कि पूर्व जण्ट यारि कि जब भी हम शोध करते हैं तो शोध में कौन से तूल का यूज़ करना है किस माधियद से डाटा करना है उसको पहले हम चेट कर लेगे कि वास्ता में वो सही परणाम देभी पाई रहे या नहीं, उसी के बाद हम उसका प्रियोग करें अगला है पूर्व चेट्र आध्यान, यारिकि जिस चेत्र के लोगों का लाटा हम दे रहे हैं, तो पहले उन लोगों को हम लोग एक तरी से यह देखेंगे कि जितना दाटा में चाहिए है, कि अतने लोग उस चेत्र में है भी या नहीं, अगर लोग चेत्र में कम दो तो फे हम देटा कलेक्शन करते हैं, तो डेटा कलेक्शन करने के लिए जो भी हमने आंकडे लिये हैं, उनको व्यवस्तित किये जाता है और व्यवस्तित करने के बाद भूंकि जो step by step जो उसको प्रोसीजर होता है, रिजर्ट से निकाल नहीं ता उसको लगाया जाता है, जब हमार यहार पर उसको कुछ नया अलगपन देखने को पूलेंगे ठेंक्यू